भारत के तक्जिय च्छेत्र को विशेश करके पूर्वी च्छेत्र को पभावित किया और उसमें भी सबसे ज़्यादा दूस्परणाम पच्छिम बंगाल के हमारे भाईयों भाईयों को पच्छिम बंगाल के नागरीकों को यहां के संपति को बहुत हानी पहुँचाई साइक्लोन की संभावनाओं से लेकर कि लगाता मैं इससे संबंदी सभी लोगों से संपर्ग में था 12 سरकार भी सतत राज्य सरकार के संपर में थी साइकलोन का नुक्षान कम से कम हो इसके लिए जो भी आवश्यक कदम उठाने चाहिए उसके लिए राज्य सरकार और केंद्र सरकार ने मिलकरके वर्सक प्रयास किया लेकिन उसके बाव सुथ भी करिव करिव 80 लोगों के जीवन हम नहीं बचा पाए इसका हम सब को दूख है जिन परिवारों ने अपना स्वजन खोया है उनके प्रती केंद्र सरकार, राज्य सरकार और हम सब की सम्वेधनाएं है और इस संकट की घड़ी में हम उनके साथ है संपतिकारी नुक्षान काफी होता है चाहे अगरिकल्चर हो चाहे पावर सेक्टर हो चाहे तली कम्मिनिकेशन हो चाहे घरों का उजड़ जाना हो अनेक प्रकार का चाहे वह इन्फा सेक्टर का हो चाहे व्यापार जगत से जोड़े हुए हो चाहे खेसिक श्यत्र से जोड़ हुए हर किसे को नुक्षान होता है आज मैंने हवाई निविक्षन करके बारीकी से इस प्रभावग्रस विस्तार को मुख्यमंत्री जी के साथ गवर्णर स्री के साथ दोरा करके उसको देखा है अब भी राज्य सरकार ने और मुख्यमंत्री जी ने विस्तार से मेरे सामने जो भी प्रांथवी काकलन है उसका व्योरा दिया है हमने ताइक किया है कि हो सके उत्रा जल्द डिटेल में सर्वे हो कृषि का हो पावर सेक्टर का हो बैली कॉम्मिकेशन का हो घरों की जोस्ति हैं इन्फा सक्कर की जोस्ति है केम्र सरकार की तरफ से भी तब काल एक टीम आएगी और वो टीम इन सभी छेत्रों में सर्वे करेगी और हम मिल करके रियेवरिटेशन हो रिस्टोरेशन हो रिकंस्ट्रक्शन हो उसकी व्यापक योजना बना करके बंगाल की इस दुख की घरिव हैं हम पूरा-पूरा साथ देंगे सहयोग देंगे और बंगाल जड़ से जड़ खड़ा हो जाएं बंगाल जड़ से जड़ तेजगती से आगे बढ़े इसके लिए भारत सरकार कंदे से कंदा बिला करके काम करेगी और जो भी आवश्यक्ता है होगी उन आवश्यक्ताओं को पूर्ण करने के लिए भारत सरकार के जो भी निती नियम है उसका पूरी तरह उप्योग करते हुए पच्छिम मंगाल के मदद में हम खड़े रहेंगे अभी तक काम जो इस संकट की घड़ी में राज्य सरकार को कठेना ही नहीं हो इसके लिए एक एड़वांस आसिस्टंस के रूप में एक हजार करोर रूपिया बारत सरकार के तरब से वबस्ता की जाएगी साथ साथ जिन परिवारों ने अपने स्वजन खोये हैं उन परिवारों को प्रधानमंत्री जाहत कोच से दो लाथ रूपिया और जिन लोगों को इंजरी हुई हैं उनको पचास हजार रूपिया तक कि सहायता देने का भी हम प्रधानमंत्री जाहत कोच से करेंगे पूरी दुनिया एक संकर से जूज रही है भारत भी लगाता कोरोना वाइरस के खिलाब लड़ाई लड़ रहा है कोरोना वाइरस की लड़ाई में जीतने का मंत्र और साइकलों में जीतने का मंत्र दोनों पुरी तरह एक दूसरे के अपोजीट है कोरोना वायरस से लड़ने का मंत्र है जो जहां है वही रहे जरुरत नहीं हो तक तक घर से बाहर न निकले और जहां भी जाए दूर बज़ की दूरी बनाए रखे लेकिन साइक्वान का मंत्र है कि साइक्वान आ रहा है जल्दी से जल्दी सुरक्षी स्थल पर अब सिप्ट कर जाएए वहां पर पहुंचने का प्रयास कीजिए अपना घर खाली कीजिए यानि दोनों अलग लग पकार की लड़ाईयां एक साथ पस्चिम मंगाल को लड़ने पड़ी है लेकिन उसके बाव अजी में जो भी आवशक्त जो एडवांस करने योग्य था जो उसी समय करने का योग्य था और जो आगे दिनेओं के करने की आवशकता है उसको भी पुरा करने का हम प्रयास करेंगी आज समगर देश को जिन के लिए गवरव है ऐसे राजा राम मोन राय जी की जन्व जैन्ती और उस समय मेरा पश्चिम मंगाल की इस पवित्र धर्ति पर होना मेरे मन को छूने वाली बात होती है लेकिन संकर की घड़ी से हम जूज रहे हैं तब मैं तो इतना ही कहूँगा कि राजा राम मोन राय जी हम सब को आशिरवाद दें ताकि समायनों कुल समाज परिवर्तन के जो उनके सपने थे उनको पूड़ा करने के लिए हम मिल बैट करके मिल जूल करके एक उजवल भविष्य के लिए भावी पीडी के निर्मान के लिए समाज शुधार के अपने कामों को निरंतर जारी रखेंगे और वही राजा राम मोन राय जी को उत्तम स्रद्धान ली होगी मैं मेरे पसिम मंगाल के सभी भाईयों ब्रहनों को भी स्वाच दलाता हूँ कि संकट की घडी में पूरा देश आपके साथ है भारत सरकार कंदे से कंदा मिला करके आपके साथ आने वाले सभी कामों बे खडी रहेगी इसी संकट की घडी के समय आप सब से मिलने आया हूँ लेकिन कॉरोना वाइरस के कारण सब नागरिकों से तो नहीं मिल पार रहा हूँ मन में एक कसर तो रह जाएगी यहां से मैं आज उडिशाएगी और जाऊंगा और वहां भी हवाई निरिक्षान करूंगा वहां के माने मुख्मित रिजी से वहां के सरकार से बाज़ित करूंगा मैं फिर एक बार पश्चिम मंगाल की इस दुख की घड़ी में मैं आपके साथ हूँ जद से जब आप इस संकर से भार रिख ले इसके लिए मैं पूरी तरह आपके साथ रहूँगा बहुत बहुत धन्यवाद झाल